Hello students, a very good afternoon to all of you. Uh, I hope all of you are in good health. अपना आपको ध्यान रखना है, विशेष रूप से आपको मास्क लगाना है, ठीक है, और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, घर से बेवजह बाहर नहीं जाना है। तो देखिए, आज हम एक नया चैप्टर हम शुरू करते हैं अपने सिलेबस का। पहला जो चैप्टर है आपका वो है advent of Europeans in India, यानी Bharat में Europiye Shaktiyon का Aagman. तो देखिए, आपने प्राचीन कालीन Bharat पढ़ा, आपने पिछले सेमेस्टर में मध्यकालीन Bharat भी पढ़ा था। आपने देखा कि किस प्रकार से Bharat में विभिन्न आक्रमणकारी, विभिन्न जातियाँ जो है समय-समय पर आती रही, चाहे वो आक्रमणकारियों के रूप में है, चाहे वो व्यापार करने के लिए आई। जैसे अगर हम प्राचीन काल में बात करें तो ईरानी, यूनानी, शक, कुषाण, हुण, ये तो आक्रमणकारी थे। और फिर मध्यकाल में अगर हम देखें तो जैसे तुर्क थे, महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी के रूप में, बाद में मुगल आए। तो ये आक्रमण हुए, अलग-अलग प्रकार के आक्रमण। तो देखिए, मध्यकाल के बाद फिर जैसे आधुनिक काल, अगर हम इतिहास का तीन भागों में जो है बंटवारा करते हैं भारतीय इतिहास का, तो आधुनिक काल की अगर हम बात करें तो बहुत सी यूरोपीय कंपनियाँ Bharat में आके एस्टेब्लिश हुई। अब आप कहेंगे यूरोप ये क्या है? यूरोप आप जानते हैं कि ये एक महाद्वीप है, it's a continent. और इसके जो प्रमुख देश हैं अगर हम बात करें तो Ireland, England, Portugal, Spain, France, Germany, Netherland या हॉलैंड, ठीक है, और इटली, स्विट्ज़रलैंड, ये श-, ये सब जो है ये यूरोप के देश हैं, ठीक है। तो देखिए, समय-समय पर इन देशों से, यूरोप के देशों से बहुत से लोग व्यापार करने के लिए Bharat में आए। आप जानते हैं कि Bharat प्राचीन काल से ही धन धान्य के लिए विख्यात था पूरे विश्व में। प्राचीन काल में तो चीन के साथ भी व्यापार हुआ करता था, ancient silk route to China, ठीक है। इसका कारण क्या था कि Bharat के पास प्राकृतिक संसाधन बहुत थे। India has been a very rich country. तो देखिए, इसको, इसके संसाधनों को प्राप्त करने के लिए और अपना जो व्यापार है उसको अधिक से अधिक लाभकारी बनाने के लिए बहुत से यूरोपीय देश Bharat में व्यापार करने के लिए आए। उनका जो मकसद था वो व्यापार करना था प्रारंभ में।
इनमें सर्वोपरि थे पुर्तगाली, the residents of Portuguese Portugal. पुर्तगाल एक देश का नाम है, वहाँ के निवासियों को पुर्तगाली कहा जाता है। इसी तरह से डच डच जो है हॉलैंड के निवासी थे। डच कोई जगह का नाम नहीं है, डच एक जाति का नाम है जो हॉलैंड में निवास किया करती थी, ठीक है। अंग्रेज, द रेजिडेंट्स ऑफ ब्रिटेन, ठीक है, इंग्लिश पीपल, वो भी व्यापारिक संबंध बनाने के लिए भारत में आए। और फिर फ्रांसीसी, तो पुर्तगाली, डच, फ्रांसीसी, अंग्रेज, ये प्रमुख चार यूरोपीय कंपनियाँ थी या यूरोपीय थे जो कि Bharat में व्यापार करने के लिए आए थे और उन, इन्होंने अपना व्यापार किया अपनी कंपनियों के माध्यम से, प्राइवेट कंपनियों के माध्यम से। अब आप देखिए कि Bharat आना भी उस समय इतना सरल नहीं था यूरोप से। यूरोप से जो Bharat आने का मार्ग था वो थल मार्ग भी था और जल मार्ग भी था। वास्को डी गामा जिसने Bharat की खोज की थी चौदह सौ अठानवे में, वास्को डी गामा जो है वो स्पेन से जो है बिलोंग करता था, लेकिन पुर्तगाल से होकर, पुर्तगाल का जो राजा था उससे अनुमति लेकर वो Bharat में सबसे पहले चौदह सौ अठानवे में कालीकट के बंदरगाह पर पहुँचा था। He actually discovered India. इसी तरह से कोलंबस भी स्पेन का था, उसने भी जो है अमेरिका को डिस्कवर किया था। Although he went to discover India but by chance he discovered America. तो देखिए क्या हुआ था कि तुर्कों ने चौदह सौ तिरपन में एक जगह थी कॉन्स्टेंटिनोपल या कुस्तुनतुनिया, उस पर अधिकार कर लिया। तो यूरोप और Bharat के बीच में जो मार्ग था, व्यापारिक मार्ग, वो अवरुद्ध हो गया, वो उसमें बाधा उत्पन्न हो गई क्योंकि तुर्कों ने उस पर अधिकार कर लिया। तो ये जो पोर्चुगल और स्पेन के जो नाविक थे उन्होंने नए नए मार्ग खोजने शुरू कर दिए। तो वास्को डी गामा ने आश, वो आशा अंतरीप का चक्कर काटता हुआ Bharat के अरेबियन सी पर पहुँचा, कालीकट के बंदरगाह पर पहुँचा जो केरला में है, और इस तरह से यूरोपीय कंपनी Bharat में आनी शुरू हो गई। जैसे अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी, पुर्तगाली East India Company, Dutch East India Company, French East India Company, ये सब प्राइवेट कंपनी होती थी जो Bharat के साथ व्यापार करने के लिए आई थी। तो देखिए प्रारंभ में जो इनका मकसद था इन कंपनियों का, वो मुख्यतः व्यापारिक था, केवल व्यापार करना था। Bharat से जो कच्चा माल जो उनको उपलब्ध होता था वो कम कीमत पर खरीद कर वो अन्य देशों में महँगे दामों पर बेचा करते थे। And that was a very profitable trade for them. बहुत लाभदायक जो है व्यापार हुआ करता था उनका। लेकिन जैसे जैसे वो Bharat में आए, उन्होंने Bharat में किलेबंदी की, किलाबंदी की, Bharat में आके वो रहने लगे। Bharat की राजनीति को उन्होंने देखा तो उन्होंने ये पाया कि भारतीयों में तो बहुत ही राजनीतिक फूट है, ये तो आपस में ही लड़ते झगड़ते रहते हैं। Bharat की स्थिति भी उस समय अराजकता की स्थिति थी जब ये पुर्तगाली Bharat में आए थे 1600 ईस्वी के आसपास। प्रारंभ में तो व्यापारिक उद्देश्य था, प्रारंभ में तो इनका व्यापार ठीक चला और उन्होंने सोचा नहीं कि राजनीतिक स्थिति का हम लाभ उठाएँगे या कुछ करेंगे, क्योंकि उस समय अगर हम देखें तो अकबर का शासन था 1556 से 1605, तो मुगलों का शासन था और मुगल उस समय ठीक शासन कर रहे थे, ऐसी कोई अराजकता की भी स्थिति नहीं थी। वो तो बाद में जब अराजकता की स्थिति उत्पन्न हुई मुगल साम्राज्य के पतन के बाद, तब उन्होंने उस अराजक स्थिति का लाभ उठाया और उसका लाभ उठाया सबसे ज्यादा अंग्रेजों ने। पुर्तगाली तो फिर भी व्यापारी ही रहे ज्यादातर, पुर्तगाली और डच ये तो व्यापारी रहे। लेकिन 1707 के बाद यानी औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात जो अराजकता की स्थिति उत्पन्न हुई उसका लाभ अंग्रेजों ने उठाया। और ऐसा नहीं कि ये चारों ईस्ट इंडिया कंपनी शासन कर मतलब व्यापार कर रही थी तो इनके इनके बीच लड़ाई नहीं हुई, इनके बीच में संघर्ष हुआ और उस संघर्ष में अंततः अंग्रेज जो है विजयी रहे। Britain survived that struggle. अंग्रेजों ने पुर्तगालियों को भी पराजित किया, अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को भी पराजित किया और इस तरह से अंग्रेज़ों का Bharat पर धीरे धीरे फिर उन्होंने जब देखा कि जो मुग़ल सम्राट है औरंगज़ेब के पश्चात वो ज़्यादा शक्तिशाली नहीं है और मुग़ल साम्राज्य इतना विस्तृत हो चुका है। औरंगज़ेब की दक्षिण नीति के बारे में आप जानते हो कि औरंगज़ेब की दक्षिण नीति इस प्रकार की थी कि उसने अधिक से अधिक साम्राज्य का विस्तार किया। तो इतना विस्तृत साम्राज्य है और जो शासक है वो बहुत दुर्बल है। औरंगज़ेब के बाद तो शायद मैंने आपको पहले ही बताया हो कि बहादुर शाह प्रथम, फिर कई सारे शासक जो है लगातार राजगद्दी पर बैठते रहे, उनको उतारते रहे राजगद्दी से, तो उनकी हालत बहुत ख़राब थी, बहुत अराजकता की स्थिति थी। इसका पूरा लाभ उठाया अंग्रेजों और फ्रांसीसियों ने।
खासकर अंग्रेज़ों ने। अंग्रेज़ क्या करते थे कि जो मुगल दरबार था, वो गुटबंदी किया करते थे उसमें। जैसे एक कोई मुगल शासक है तो उसके अनेक पुत्र हैं तो अंग्रेज़ किसी पुत्र के साथ हो गए, फ्रांसीसी दूसरे पुत्र के साथ हो गए और वो षड्यंत्र रचते रहते थे, षड्यंत्र करते रहते थे केंद्रीय सत्ता के खिलाफ। तो इस प्रकार से ये जो Europiye Shaktiyan थी, ये प्रारंभ में तो व्यापारिक शक्तियाँ थी, व्यापार के लिए आई थी। इनको क्या चाहिए होता था? इनको केवल मुगल जो शासक होता था, तत्कालीन मुगल शासक जिनके समय में आए थे, उस मुगल शासक से वो परमिशन मांगते थे ट्रेड की, अनुमति लेनी होती थी व्यापार की। और कई बार ये जो शासक होते थे, जैसे मुगल शासक हुए, ये व्यापार की अनुमति दे दिया करते थे क्योंकि इससे कोई उनको नुकसान नहीं था, फ़ायदा ही होता था व्यापार से। अंग्रेज टैक्स भी भरा करते थे, व्यापार पर कर लगा। जैसे आज के टाइम में कोई बाहर से कोई व्यापारिक कंपनी आती है Bharat में व्यापार करने के लिए, कोई कंपनी एस्टैब्लिश होती है तो उसको टैक्स देना पड़ता है। तो इससे इंडिया को क्या प्रॉब्लम है? भाई ठीक है, कोई कंपनी आ रही है, टैक्स दे रही है, तो ठीक है, व्यापार अपना करती रहे। ऐसे ही उस समय था। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, स्थितियों में बदलाव हुआ, राजनीतिक अस्थिरता का लाभ उठाया इन व्यापारिक कंपनियों ने, और एक ऐसा समय आया कि जब इन्होंने भारतीय शासकों को अपने हाथ का मोहरा बना दिया। और आलम यह आया कि लगभग अठारहवीं सदी के मध्य में अंग्रेज़ों ने बंगाल पर अधिकार कर लिया। सत्रह सौ सत्तावन में शायद आपने पढ़ा होगा कभी किसी जगह इतिहास में प्लासी के युद्ध के बारे में। प्लासी का युद्ध हुआ तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को। उसके बाद से Bharat में अंग्रेज जो है वो राजनीतिक शक्ति बन गई। पहले वो केवल व्यापारिक शक्ति थी। तो इस प्रकार से ये जो Europiye कंपनी आई थी, चाहे वो पोर्चुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी हो, चाहे वो Dutch East India East India company को क्यों कहा जाता है, इंडिया को ईस्ट समझा जाता है क्योंकि ये वेस्ट के नेशंस थे ना ये, Portugal, England, Dutch I mean Holland और फ्रांस, ये सब वेस्ट के नेशंस कहलाते हैं। हम बोलते हैं ना पाश्चात्य संस्कृति, पाश्चात्य देश, और Bharat को हम बोलते हैं पूर्व का देश। इसलिए उन्होंने उस कंपनी का नाम रखा जैसे पोर्चुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी।
इसी तरह से डच ईस्ट इंडिया कंपनी, इसी प्रकार से French East India Company, English East India Company. अक्सर हम बात कर, करते हैं कंपनी का प्रशासन, कंपनी के बारे में। तो एक कंपनी क्या थी, ये आज की तरह की जो मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं, ये उसी तरह की कंपनीज थी। और इन ये आप ये ना सोचें कि ये जो है वास्तव में जैसे सबसे पहले ही इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई तो अंग्रेज Bharat में राज कर रहे थे। अंग्रेज राज नहीं कर रहे थे, अंग्रेज व्यापार नहीं कर रहे थे, एक कंपनी व्यापार कर रही थी। It was only a company that was trading with India. तो ये बात आपको अच्छी तरह से समझ लेनी होगी कि ये व्यापारिक कंपनियाँ हुआ करती थी। एडवेंट ऑफ यूरोपियंस, यूरोपियंस का मतलब ये है कि जो चार व्यापारिक कंपनी मैंने आपको बताई, ये Bharat में आई और इन्होंने Bharat के साथ व्यापार करना आरंभ किया। बाकी जो डेवलपमेंट्स हैं वो फिर हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.